और कैसे हैं आप सब? आप देख रहे हैं YouTube का gyanalay चैनल। आज का जो लेक्चर है वो है Kingdom Fungi पार्ट 2। इससे पहले Kingdom Fungi का पार्ट 1 अपलोड हो चुका है, जिसमें हमने साइलेंट फीचर्स देखे थे फंजाई के और उसका स्ट्रक्चर कैसा होता है ये इससे पहले वाले वीडियो में हमने पूरा डील कर लिया है। पूरा मतलब जितना होता है कि क्या क्या साइलेंट फीचर्स होते हैं, लाइफ साइकिल कैसे होती है फंजाई के, कौन कौन से फंजाई के एग्जाम्पल्स हैं, ये सारा पार्ट 1 में, किंगडम पार्ट 1 में, फंजाई के पार्ट 1 में अपलोड कर दिया गया है। क्योंकि ये टॉपिक बहुत बड़ा है इसलिए एक वीडियो में बनाना संभव नहीं था, इसलिए Kingdom Fungi को हम कई पार्ट में डील करेंगे। तो ये दूसरा पार्ट है, पार्ट 2 है। इसमें हम देखेंगे कि classification of fungi, ठीक है, इसमें जो है क्लासिफिकेशन ऑफ फंजाई देखेंगे। आखिर क्या जरूरत पड़ी कि फंजाई को बांटा गया, ठीक है ना, क्योंकि फंजाई ग्रुप में जो फंजाई किंगडम है इसमें बहुत ज्यादा विविधता मिलती है, बहुत ज्यादा इसमें वेरिएशन है। कुछ यूनिसेलुलर होते हैं, कुछ फंजाई यूनिसेलुलर होते हैं जैसे ईस्ट, बाकी सब मल्टी सेलुलर होते हैं। किसी में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, किसी में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, कुछ में सेप्टेट और ब्रांच माइसीलियम में पाई जाती है, किसी में एसेप्टेट माइसीलियम पाई जाती है। तो इतना सारा विविधता अगर एक किंगडम में पाया जा रहा है तो ये जरूरी हो जाता है कि अध्ययन की सुविधा के लिए उसे अलग अलग ग्रुप में बांट लिया जाए। ऐसा करने से पढ़ने में, समझने में और याद रखने में आसानी होती है। इसलिए Kingdom Fungi को चार मेन ग्रुप में बांट दिया जाता है। पहला जो ग्रुप है वो है फाइकोमाइसिटीज का। जो Kingdom Fungi है उसका पहला ग्रुप है फाइकोमाइसिटीज, दूसरा ग्रुप है एस्कोमाइसिटीज, तीसरा ग्रुप है Basidiomycetes और लास्ट ग्रुप है Deuteromycetes. These are four different groups of kingdom fungi which are Phycomycetes, Ascomycetes, Basidiomycetes and Deuteromycetes. तो first of all we deal about Phycomycetes. Phycomycetes के क्या फीचर्स होते हैं ये सबसे पहले देखते हैं। फाइकोमाइसिटीज में क्या होता है कि इसके एग्जाम्पल हैं म्यूकर, राइजोपस और एल्बिगो। ये मेन तीन फंजाई हैं जो फाइकोमाइसिटीज को बिलोंग करते हैं। कौन कौन से? म्यूकर, राइजोपस, राइजोपस को ब्रेड मोल्ड भी कहते हैं, ब्रेड मोल्ड कहते हैं। जब ब्रेड सड़ जाता है तो उसमें जो फंजाई ग्रोथ करता है वही होता है राइजोपस। और एक और फंजाई है एल्बीगो, जो फाइकोमाइसिटीज को बिलोंग करता है। अब इनके फीचर्स कौन कौन से होते हैं वो देखते हैं। ये या तो एक्वेटिक होंगे यानी जल में पाए जाएंगे, या फिर सैप्रोफिटिक होंगे। सैप्रोफिटिक होंगे। सैप्रोफिटिक का मतलब ये होगा कि ये सड़े गले पदार्थों से अपना भोजन प्राप्त करेंगे। जहां पे जो है डेड ऑर्गेनिक मैटर होगा, जहां पे पेड़ पौधे सड़ जाएंगे वहां पे ये ग्रो करते हैं। या फिर ये पैरासिटिक भी हो सकते हैं, पैरासाइट भी हो सकते हैं प्लांट्स पे। बहुत सारे प्लांट्स पे ये पैरासाइट भी होते हैं। इनकी जो हाइफी होती है, हमने पहले बताया था, पहले वाले वीडियो में हमने बताया था कि जो फंजाई का शरीर होता है वो हाइफी, थ्रेड लाइक हाइफी से बना होता है, और हाइफी जो है आपस में गुथकर एक पूरा नेटवर्क बना लेता है जिसे माइसीलियम कहते हैं। तो यही जो इनकी फाइकोमाइसिटीज की जो फंगाई जो हैं उनकी जो हाइफी होती है वो एसेप्टेट होती है। एसेप्टेट का मतलब होता है कि इनमें सेप्टा नहीं पाया जाता है। मान लिया ये फंजाई का, फाइकोमाइसिटीज का ये हाइफी है, इसमें जो है सेप्टा नहीं पाए जाते, यानी बीच बीच में क्रॉस वॉल नहीं पाए जाते हैं। ये पूरा एकदम कंटिन्यूअस पाइप की तरह होता है, बीच में कोई सेपरेशन नहीं होता है। और दूसरी कंडीशन है कि ये सीनोसिटिक होते हैं, इनकी जो हाइफी होती है वो सीनोसिटिक होती है। कहने का मतलब ये है कि इनमें जो न्यूक्लियस होता है वो पूरे हाइफी में एक साथ पाया जाता है। ये सब न्यूक्लियस हैं, ठीक है, ये है न्यूक्लियस। क्योंकि इनमें कोई सेपरेशन नहीं होता है, कोई सेप्टा नहीं होता, इसलिए न्यूक्लियस पूरा लगातार एक साथ पाए जाते हैं, यानी मल्टी न्यूक्लियस कंडीशन होती है, मल्टी न्यूक्लियस कंडीशन होती है। फिर इसमें जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से इनमें रिप्रोडक्शन होता है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है वो जू स्पोर द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है? जू स्पोर। जू स्पोर्स द्वारा एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, प्लस अप्लानो स्पोर से भी एसेक्सुअल स्पोर, ये भी एसेक्सुअल स्पोर है, इसके द्वारा भी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। जू स्पोर जो होते हैं ये मोटाइल होते हैं, इनमें फ्लैजेला पाई जाती है, इसलिए ये मोटाइल होते हैं। अप्लानो स्पोर में कोई फ्लैजेला नहीं होती है, इसलिए ये नॉन मोटाइल होते हैं। ये दोनों ही एसेक्सुअल विधि से उत्पन्न होते हैं और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के द्वारा नए पौधे को जन्म देते हैं या नया फंजाई बनाते हैं। फाइकोमाइसिटीज में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी होता है और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बाद जब मेल और फीमेल गैमीट आपस में फ्यूज करते हैं यानी फर्टिलाइजेशन करते हैं तो जाइगोस्पोर का निर्माण होता है। क्या बनता है? जाइगोस्पोर। माना मेल गैमीट और फीमेल गैमीट जब आपस में फ्यूज करेंगे यानी फर्टिलाइज करेंगे तो जाइगोस्पोर बनता है। इसके एग्जाम्पल हैं म्यूकर, राइजोपस और एल्बिगो। तो ये पूरा हो गया फाइकोमाइसिटीज के बारे में। पूरा जितना बता रहा हूं सब अपना नोट्स करते चलेंगे, ठीक है। पूरी अपनी कॉपी में लिखेंगे, कुछ भी छोड़ेंगे नहीं। दूसरा ग्रुप है किंगडम फंजाई का एस्कोमाइसिटीज। एस्कोमाइसिटीज को सैक फंजाई भी कहते हैं। इन्हें अगर कॉमन भाषा में कहें तो इन्हें सैक फंजाई कहा जाता है, सैक फंजाई कहा जाता है। ये यूनिसेलुलर भी हो सकते हैं और मल्टीसेलुलर भी हो सकते हैं। यहाँ पे जितने थे वो सब मल्टीसेलुलर थे, लेकिन एस्कोमाइसिटीज में यूनिसेलुलर भी हो सकते हैं, मानी एक सेल से भी बने हो सकते हैं और बहुत ज्यादा एक से ज्यादा सेल से भी इनकी शरीर बनी हो सकती है। जैसे यूनिसेलुलर का एग्जाम्पल है ईस्ट। ईस्ट जो है वो यूनिसेलुलर होता है, कुछ ईस्ट ऐसे होता है, ठीक है, कोई एक ही सेल का बना होता है। और मल्टीसेलुलर बाकी जितने हैं वो सब मल्टीसेलुलर होते हैं। इनकी जो हाइफी होती है वो ब्रांच होती है, ब्रांच्ड होती है प्लस सेप्टेट होती है। कैसे होती है? कुछ इस तरह से दिखता है, एक ऐसे, ठीक है ना। ये सब क्या है? हाइफी हैं प्लस ये ब्रांच हैं और सेप्टेट हैं, ठीक है। बीच बीच में सेप्टा पाया जाता है, सेप्टा पाया जाता है और बीच बीच में इनके न्यूक्लियस पाया जाता है। प्लस ये ब्रांच होते हैं, ये सब ब्रांच हो गए, ये सब ब्रांच हो गए। तो यही कह रहा हूं कि एस्कोमाइसिटीज की जो हाइफी होती है वो ब्रांच्ड होती है, यानी शाखाओं में बटी होती है, प्लस सेप्टेट होता है, यानी जो सेप्टा बीच बीच में पाई जाती है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है वो कोनिडिया द्वारा होता है। कोनिडिया भी एक तरह के स्पोर्स हैं, वो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं। जैसे क्या होता है कि ये कोनिडियोफोर है, जिसपे कोनिडिया उत्पन्न होता है उसे कोनिडियोफोर कहते हैं। ये सब कुछ ऐसा होता है कोनिडियोफोर, यानी जिसपे कोनिडिया लगा होता है उसे कोनिडियोफोर कहते हैं। ये हो गया कोनिडियोफोर, कोनिडियोफोर।
और ये सब हो गए कोनिडिया। कोनिडिया क्या करते हैं? ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं। इसी प्रकार इनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी होता है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में मेल और फीमेल गैमेट जब मिलेंगे, यानी मेल गैमेट, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में यही होता है ना कि मेल और फीमेल गैमेट मिलेंगे, यानी फर्टिलाइजेशन होगा और उससे जाइगोट बनेगा। ये मेल और फीमेल गैमेट हो गए माना, तो इससे जो बनेगा वो जाइगोट बनेगा, जिसको एस्कोस्पोर कहेंगे। ये स्पोर जो है क्या कहेंगे इसको? एस्कोस्पोर कहेंगे। एस्कोस्पोर जो है वो एक स्पेशल संरचना में बनता है जिसे एस्कस कहते हैं। यानी एस्कस क्या होता है कि एक ऐसा कप लाइक संरचना होती है, ठीक है ना, ऐसे संरचना होती है जिसमें एस्कोस्पोर पाया जाता है। तो जिसमें पाया जाता है वो क्या पूरा कहलाएगा? वो एस्कस कहलाएगा। और उसमें जो स्पोर होंगे उसको क्या कहलाएंगे? वो कहलाएंगे एस्कोस्पोर्स कहलाएंगे। ये कुछ इस तरह दिखता है, इसे ऐसे देखो, ये हो गया, कुछ ऐसा होता है। ये हो गए एस्कस और इसमें हो गए एस्कोस्पोर्स, ठीक है। ये जो है लंबा लंबा जो है ये हो गया एस्कस। प्लूरल फॉर्म इसका होता है SI, ASCI, ठीक है ना, प्लूरल फॉर्म। और ये क्या हो गया, जो गोल गोल बनाया हूं ये एस्कोस्पोर है, ये एस्कोस्पोर्स है। और ये जो पूरी संरचना है इसे फ्रूटिंग बॉडी कहते हैं। क्या कहते हैं? फ्रूटिंग बॉडी, फ्रूटिंग बॉडी कहते हैं इसको जो है, जिसका नाम है ये एस्कोकार्प, ठीक है। जो फ्रूटिंग बॉडी है एस्कोमाइसिटीज में उसको एस्कोकार्प कहते हैं। क्या कहते हैं? एस्कोकार्प कहते हैं। एस्कोकार्प क्या है? फ्रूटिंग बॉडी है। इस फ्रूटिंग बॉडी में ढेर सारे एस्कस पाए जाते हैं, जैसे AAA, और प्रत्येक एस्कस में एस्कोस्पोर होते हैं। तो ये पूरा जो फिगर है वो जो एस्कोस्पोर का या फिर एस्कोमाइसिटीज का कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स है। अब इसमें कौन कौन से एग्जांपल्स आते हैं एस्कोस्पोर में? पहले हमने बता दिया कि इसमें ईस्ट आता है जो यूनिसेलुलर होता है, पेनिसिलियम आता है जिससे पेनिसिलिन नामक एंटीबायोटिक्स प्राप्त होती है, एस्परजिलस आता है, न्यूरोस्पोरा आता है। तो ये कुछ एग्जाम्पल है जो एस्कोमाइसिटीज को बिलोंग करते हैं, ईस्ट, पेनिसिलियम, एस्परजिलस और न्यूरोस्पोरा क्रासा। तो ये पूरा एस्कोमाइसिटीज हो गया, ये हो गया फाइकोमाइसिटीज। अब बचता है Basidiomycetes, ठीक है। इनमें भी जो इनकी हाइफी होती है वो भी ब्रांच्ड होती है और सेप्टेट होती है। जैसे हाइफी इनमें थी, सेम हाइफी Basidiomycetes में भी पाई जाती है, इस तरह वाली पाई जाती है, यानी ब्रांच्ड और सेप्टेट, ठीक है। और एसेक्सुअल स्पोर जो होता है जनरली Basidiomycetes में एब्सेंट होता है। Basidiomycetes में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जनरली एब्सेंट होता है और Basidiomycetes में सेक्स ऑर्गन भी नहीं पाए जाते हैं। जो Basidiomycetes को बिलोंग करने वाला फंजाई होगा उसमें सेक्स ऑर्गन भी नहीं पाए जाते हैं। अब जब सेक्स ऑर्गन नहीं पाए जाते हैं तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता कैसे है? तो जो सोमैटिक मतलब जो बॉडी के सेल होते हैं वही जो है गैमीट की तरह काम करने लगते हैं और फिर आपस में फ्यूज करके सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करते हैं, यानी कोई स्पेशलाइज्ड सेक्स ऑर्गन नहीं पाया जाता है। कुछ सोमैटिक सेल होंगे वो आपस में है गैमीट की तरह बिहेव करने लगेंगे। तो एक अगर मान लिया एक प्लस है एक माइनस है, मतलब इनके बिहेवियर में थोड़ा अंतर है, एक मेल की तरह बिहेव कर रहा है और दूसरा फीमेल की तरह बिहेव कर रहा है। ये दोनों गैमीट की तरह काम करेंगे, ये दोनों फिर आपस में फ्यूज करेंगे, यानी इनका जो है प्रोटोप्लाज्म फ्यूज करेगा, यानी प्लाज्मोगैमी होगा, प्लाज्मोगैमी होगा, क्योंकि प्लाज्मा फ्यूज कर रहा है इसलिए इसको कहेंगे प्लाज्मोगैमी हो रहा है। लेकिन कुछ समय तक इनका न्यूक्लियस जो है वो फ्यूज नहीं करता है, बल्कि जो साइटोप्लाज्म होता है उसमें फ्री दोनों फ्री होके आपस में घूमते रहते हैं। इस कंडीशन को कहते हैं डाइकैरियोटिक कंडीशन। क्या कहते हैं? डाइकैरियोटिक कंडीशन, अर्थात एक ही सेल में दो केंद्रक पाए जाते हैं, दो न्यूक्लियस पाए जाते हैं। नाम से क्लियर है, डाई मतलब टू और कैरियो मतलब कैरियन, जिसका मतलब होता है न्यूक्लियस, यानी एक सेल में दो न्यूक्लियस पाए जा रहे हैं। फिर क्या होता है कि कुछ समय बाद ये दोनों न्यूक्लियस आपस में फ्यूज कर जाते हैं और बेसिडियोस्पोर का निर्माण होता है। क्या बनेगा? बेसिडियोस्पोर बनेगा या इसके जाइगोट बनेगा। फिर ये ढेर सारा स्पोर बनाएगा मियोसिस करके। तो ये सब कुछ हो गया Basidiomycetes के बारे में। इसके एग्जाम्पल हैं अगैरिकस। अगैरिकस क्या होता है? मशरूम होता है। अगैरिकस क्या है? मशरूम है, जिसे सब्जी खाया जाता, बनाया जाता है। इसी में आता है पक्सीनिया और अस्टीलैगो। पक्सीनिया को रस्ट भी कहते हैं। ये व्हीट में जो है, गेहूं में रस्ट डिजीज काज करता है। अस्टीलैगो क्या होता है? इसे स्मट कहते हैं, स्मट कहते हैं। ये भी गेहूं और बार्ली में स्मट डिजीज काज करता है। तो ये तीन ग्रुप हो गए। अंतिम ग्रुप है Deuteromycetes का।
जो किंगडम फंजाई है उसका लास्ट ग्रुप है Deuteromycetes. इन्हें जो है इम्परफेक्ट फंजाई भी कहा जाता है। इनको कॉमन भाषा में Deuteromycetes को इम्परफेक्ट फंजाई कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि इनमें परफेक्ट स्टेज एब्सेंट होता है। परफेक्ट स्टेज का कहने का मतलब यह है कि इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होता है। Deuteromycetes में जितने भी फंजाई आते हैं उनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट होता है, यानी परफेक्ट स्टेज एब्सेंट होता है, इसलिए इनको इम्परफेक्ट फंजाई भी कहते हैं। तो जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट है तो सिर्फ एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन ही होगा, ठीक है। अभी तक जितने थे सब में सेक्सुअल और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन दोनों हो रहा था, लेकिन Deuteromycetes में सिर्फ एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए कोनिडिया काम करता है। जो कोनिडिया होता है, यहाँ पे भी कोनिडिया बनता है, कहाँ पे, यहाँ पे भी Ascomycetes में कोनिडिया बनता है, यहाँ पे भी कोनिडिया बन रहा है। ये दोनों क्या है, एसेक्सुअल स्पोर हैं जिससे एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा। इनकी भी हाइफी ब्रांच होती है और सेप्टेड होती है। क्या होती है? ब्रांच होती है, ऐसे ऐसे ब्रांचिंग निकली होती है, प्लस सेप्टेट होती है, मतलब बीच बीच में सेप्टा पाया जाता है। इसके जो एग्जाम्पल हैं वो है Alternaria, Trichoderma and Colletotrichum. These are few examples which belong to Deuteromycetes. Alternaria, Trichoderma and Colletotrichum. So this is all about kingdom fungi and their classification. So जो classification of fungi का है वो ये है, किंगडम फंजाई को चार में बांटा जाता है, Phycomycetes में, Ascomycetes में, Basidiomycetes में एंड Deuteromycetes में। सबके अपने अपने कैरेक्टर्स हैं और सबके अपने अपने एग्जाम्पल हैं। ये जितना भी बता रहा हूं इसे अपनी कॉपी में नोट्स करते चलेंगे। और एक और बात आप लोगों को बतानी थी कि जितना मैं पढ़ा रहा हूं उस चैप्टर से जितना भी MCQ हो सके सॉल्व करो। कितना, जितना भी MCQ हो सके सब सॉल्व करते चलो। अगर आप नीट की तैयारी कर रहे हो तो ये बहुत जरूरी है कि पूरा लेक्चर देखो, उसके नोट्स बनाओ, NCERT की बुक पढ़ो और जितना हो सके मैक्सिमम जो है MCQ आपको सॉल्व करना है, तभी जाके जो है डॉक्टर बनने का आपका सपना पूरा होगा और हमारा जो है आपको डॉक्टर बनाने का सपना पूरा होगा। तो जरूरी है कि आप भी बराबर मेहनत करें और हम भी बराबर मेहनत करें। तो आज के लिए इतना काफी है, कल जो है वो अगला लेक्चर होगा। तो चलिए।